हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? मैं सूरज साहू स्वागत करता हूं आप सभी का कंपटीशन Community के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। चलिए, लास्ट क्लास में जो हमारा लास्ट वीडियो आया था उसमें हमने देखा था कि पेपर थर्ड पार्ट वन मतलब Indian History के सिलेबस को हमने डिकोड किया था। हमने पूरा समझा था कि इस सिलेबस में कितनी चीजें पढ़नी है, क्या पढ़ना है, एंशिएंट के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, मिडिवल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, मॉडर्न के लिए क्या इंपॉर्टेंट है। और इंपॉर्टेंट के साथ साथ हमने पूरा सिलेबस को भी डिकोड किया था और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे भी हमने ध्यान दिए थे कि कितने क्वेश्चंस किस टॉपिक से आ रहे हैं। और उस वाले, अ, वीडियो में मैंने आप लोगों को, लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को यह भी बताया था कि कितने क्वेश्चंस कहां से संभावित क्वेश्चंस बनने की पूरी संभावना है और कितने क्वेश्चंस अभी तक पूछे जाते हैं। पीएससी का फेवरेट टॉपिक कौन सा देखने को मिल रहा है कि कहां से वो हर बार क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। ये सारी चीजों का हमने डिस्कशन कर लिया था। आज के वीडियो में हम बात करेंगे पेपर थर्ड पार्ट वन की, जिसमें हम बात करेंगे मॉडर्न हिस्ट्री की। केवल और केवल किसकी बात करेंगे? मॉडर्न हिस्ट्री की बात करेंगे। और मॉडर्न हिस्ट्री में हम समझेंगे कि क्या-क्या वह चीजें हैं जो हमारे लिए जरूरी है। आंसर राइटिंग की कला क्या होती है, आंसर राइटिंग किस तरीके से लिखते हैं। मैंने कई बार आप लोगों को बताया है कि आंसर राइटिंग एक आर्ट है, आंसर राइटिंग एक कला है। और इसी आंसर राइटिंग में आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारा आंसर किस तरीके का होना चाहिए, कैसा होना चाहिए। हमारे आंसर्स में एक, आ, मतलब एक ऑफिसर बनने की झलक दिखनी चाहिए। इस तरीके के हमें अपने आंसर्स लिखने हैं। और वहीं आज हम कुछ एग्जांपल्स लेके आए हैं कि दो मार्क्स के क्वेश्चंस को किस तरीके से हैंडल करना है, चार मार्क्स के क्वेश्चंस को किस तरीके से, आठ के, पंद्रह के, इन आंसर्स को आप किस तरीके से लिखोगे, आपकी आंसर राइटिंग की कला क्या होनी चाहिए, ये सारी चीजें हम आज की क्लास में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जिसमें अक्सर आप लोग गलती कर देते हैं वो होता है आपका क्वेश्चंस। क्या होते हैं क्वेश्चंस? अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन दो तरीके के देखने को मिल, क्वेश्चंस में जो देखने को मिलता है, आगे वाला भाग जो रहेगा वो क्वेश्चन का, और क्वेश्चन की एक रहती है टेल, पूंछ, जिसे क्या बोला जाता है टेल, जिसे बोला जाता है पूंछ। इस पूंछ पे ध्यान देना बहुत आवश्यक है और इसी पूंछ के आधार पर, इसी पूंछ के आधार पर प्रश्न और प्रश्न के उत्तर पूरी तरीके से बदल जाते हैं। तो आज हम उसी चीज की थोड़ी सी चर्चा करेंगे और फिर उसके बाद एग्जाम्पल्स को देखते हुए आज का क्लास खत्म करेंगे। देखो, कुछ क्वेश्चंस में पूछा जाता है कमेंट करने को। क्या बोला जाता है? कमेंट। आज की क्लास का ये वाला जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से आप लोगों का आंसर होना चाहिए, कैसे आंसर लिखेंगे समझना। जब कमेंट करने को बोला जा रहा है तब आप दिए गए टॉपिक पर अपने विचार लिखना है। दिए गए टॉपिक पर क्या करना है? अपने विचार लिखना है। वो पॉजिटिव्स भी हो सकते हैं और नेगेटिव भी हो सकते हैं। जरूरी नहीं है आप उसके सकारात्मक विचार लिखो, नकारात्मक विचार लिखो, या आपके विचार हैं वो सकारात्मक भी हो सकते हैं और नकारात्मक भी हो सकते हैं। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपको उसकी अच्छी बातें बतानी बुरी। अगर क्या बोला है, टिप्पणी बोला है तो टिप्पणी करिए, कमेंट करिए। अगर क्वेश्चन में बोलता है कमेंट करने की तो इतना बस लिखना है आप लोगों को।
वहीं अगर बोल रहा है क्लैरिफाई करो, एक्सप्लेन करो, डिस्कशन मतलब स्पष्ट करना, व्याख्या करना या चर्चा करना। तो जो भी टॉपिक दिए गए हैं उसके सभी आयामों के बारे में बताइए, सभी आयामों के बारे में बताइए। इसका मतलब क्या हुआ, जितने भी डिविजन्स हैं उसके जितने भी डाइवर्जन्स हो सकते हैं, पॉजिटिव्स हो या नेगेटिव्स हो, वो सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर बतानी है। और इन दोनों चीज में ऐसा है कि कंक्लूजन चाहे तो लिखें चाहे तो ना लिखें, इसमें तो ऐसा नहीं लिखें चलेगा, इसमें ऐसा है कंक्लूजन मतलब निष्कर्ष लिखा भी जा सकता है और चाहे तो नहीं लिखें, कोई बड़ी बात नहीं रहती अगर ऐसा बोला जा रहा है क्लैरिफाई, एक्सप्लेन या डिस्कशन। लेकिन वही बात आती है क्रिटिसिज्म की, क्रिटिकल एनालिसिस की या क्रिटिकल एवेल्युएशन की, इनकी बात आ रही है, मतलब आलोचना, आलोचनात्मक विश्लेषण या आलोचनात्मक मूल्यांकन, इनकी बात आ रही है। तो कहे गए कथन या दिए गए टॉपिक को गलत साबित करना है। क्वेश्चंस में अभी आप लोग एग्जांपल के रूप में देखोगे, अगर उसने कुछ भी ऐसा टॉपिक बोल दिया कि इस तरीके से ये चीज हो रही है और उसका क्रिटिकल एनालिसिस करिए या आलोचना कीजिए, तो आपको बताना है उसको गलत कि नहीं ऐसा नहीं है और उसके बारे में तथ्य देना। यहाँ आप सकारात्मक चीज नहीं लिखोगे, उस चीज को आपको गलत साबित करना है। और यहाँ पे कंक्लूजन मस्ट है, अगर आप कंक्लूजन नहीं लिखते हो, इसमें निष्कर्ष नहीं लिखते हो, तो नो डाउट आप लोगों को पंद्रह में से दो तीन नंबर भी मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है, आठ में से एक दो नंबर भी मिल जाए तो बहुत बड़ी बात है। यहाँ पे कंक्लूजन लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है। और इसी के साथ देखने को मिलता है क्रिटिकली एग्जामिन, मतलब समो, समालोचना। समालोचना में क्या देखने को मिलेगा, आप उसकी निंदा तो करनी है, ये ऑलमोस्ट सेम है, लेकिन इसी के साथ आपको क्या बताना है, उसमें समाधान भी बताना है, सुधार भी बताना है कि क्या चेंजेस हो सकते हैं या क्या किया जा सकता है। और यहां पर भी कंक्लूजन देखने को मिलेगा, कंक्लूजन यहां पर भी क्या रहेगा, मस्ट रहेगा। तो ये चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए, जो हम अक्सर गलती कर देते हैं, हमें पता होनी चाहिए कि किस तरीके का क्वेश्चन पूछ रहा है और क्या क्वेश्चन बन रहा है, और इसी के आधार पर हम सारी चीजें करते हैं। तो उम्मीद करता हूं ये चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि कंक्लूजन क्या है, क्रिटिकल एवेल्युएशन क्या देखने को मिलता है या बाकी चीजें क्या देखने को मिलती है। आगे बढ़ते हैं, हम मॉडर्न इंडिया के प्रश्न लेके आए हैं, मॉडर्न इंडिया के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे। देखो सिंपल सी चीज है, टॉपिक्स हमें पता है, सिलेबस डिकोड मैंने कर दिया था, कहां कहां से क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट है वो भी हम डिस्कस कर लिए थे। यहां मैं आप लोगों को आंसर राइटिंग का तरीका बता रहा हूं कि दो नंबर के क्वेश्चंस को आप किस तरीके से हैंडल करोगे, चार नंबर के क्वेश्चंस को आप किस तरीके से हैंडल करोगे, आठ के और पंद्रह के, किस तरीके से हमें उन सारे आंसर्स को डील करना है, बस ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक है, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे परेशान नहीं होना, क्लास बाइलिंगुअल ही चलेगी और इस चीज का जो पीडीएफ है, जो आंसर राइटिंग हम कर रहे हैं, इस चीज का पीडीएफ आप लोग को बाइलिंगुअल में डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है, चलो क्वेश्चन क्या है, उग्रवादी दल का कांग्रेस में पुनः प्रवेश के कारणों का उल्लेख करें। डिस्कस करना है आपको, क्या डिस्कस करना है कि किस कारण से उग्रवादी दल, चाहे आप देखो दो तरीके के दल हुआ करते थे, उग्रवादी और उदारवादी, तो यहाँ पे किस चीज के बारे में पूछ रहा है, एक्सट्रीमिस्ट के बारे में पूछ रहा है कि एक्सट्रीमिस्ट लोग अगेन से कांग्रेस में किस लिए एंटर करे थे, क्या चीज देखने को ऐसी मिल रही थी, तो उन्हीं का, उन कारणों का क्या करना है, उल्लेख करना है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। इंपॉर्टेंस क्या है यहाँ पर, दो नंबर का प्रश्न है। दो नंबर का प्रश्न है, किसी भी दो नंबर के प्रश्न को हल करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल से कारण आपको नहीं बताने हैं उदारवादी क्या है, उग्रवादी क्या है, आप लोगों को ये सारी चीजों पर चर्चा नहीं करनी है, किसी चीज की कोई परिभाषा नहीं लिखनी है। सिंपल से यहाँ आप लोगों को 30 शब्द, कितने शब्दों में शब्द सीमा कितनी देखने को मिल रही है, 30 शब्द देखने को मिल रही है। ज्यादा से ज्यादा 3 पॉइंट्स बनाइए, 3 पॉइंट्स में अपने आंसर को क्या करना है, खत्म करना है। देखो बहुत सिंपल है। अब मैं यहाँ पे आप लोगों को कुछ पॉइंट्स के साथ कुछ एक्स्ट्रा चीजें बता रहा हूं कि आप लोगों के आंसर्स कैसे रहेंगे, लेकिन जो चीज लिखनी है वो उस चीज पे ध्यान देना। 1916 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन में गरम दल व कांग्रेस गरम दल का कांग्रेस में पुनः प्रवेश हुआ, जिसके कारण निम्नलिखित थे। ऐसा हमें लिखना ही नहीं है, बस ये बता देना 1916 भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन, यहां आप इसको शॉर्ट में लिख सकते हो आईएनसी लखनऊ अधिवेशन, लखनऊ सेशन में क्या देखने को मिल रहा है, गरम दल का पुनः प्रवेश देखने को मिल रहा है। पॉइंट्स क्या है जो आप लोगों को नहीं भूलने, सबसे इंपॉर्टेंट, पुराने विवाद अप्रासंगिक या अर्थहीन हो गए थे। अब यहां पर देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिलेगी आप लोगों की भाषा का चयन, लैंग्वेज। यहां पे अप्रासंगिक, लेकिन जरूरी नहीं है आप कोई बहुत ही भारी वरकम english में भी देखने को मिलता है, वोकैब ऐसी यूज करने की जरूरत नहीं है। आप सिमिलर नॉर्मल से लिख लो कि अर्थहीन हो गए थे, जो भी पुराने विवाद चल रहे थे वो पुराने विवाद अब रहे ही नहीं, अर्थहीन हो चुके थे, पुराने विवादों से कोई मतलब ही नहीं था। तो हमने पहला पॉइंट वही बना लिया। दूसरा पॉइंट, उदारवादियों तथा उग्रवादियों के विभाजन से राष्ट्रीय आंदोलन की राजनीतिक प्रक्रिया अवरुद्ध हो रही थी। जो भी इनकी राजनीतिक प्रक्रिया चल रही थी वो बहुत ही रुकावट आ रही थी। देखो मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट मतलब उदारवादी और उग्रवादी जब तक एक साथ थे तब तक ब्रिटिश गवर्नमेंट मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी, ब्रिटिश गवर्नमेंट जो थी, यह भी इनकी बात कहीं ना कहीं तक मान रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, ठीक है। लेकिन जैसे ही इन लोग अलग हुए ना उदारवादी की बात मानी जा रही थी और उग्रवादियों को तो उठा उठा के जेल में बंद कर दिया जा रहा था। इस कारण से देखने को मिलता है यहाँ पर कि भैया जब तक साथ में रहेंगे तभी तक इनकी चीजें होती चली जाएंगी, अगर साथ में नहीं रहेंगे तो इनकी बातों को माना ही नहीं जाएगा, ऐसा कुछ यहाँ पर बताया जा रहा था। तो इन्हीं चीजों को फॉलो करते हुए क्या देखने को मिला कि उदारवादी तथा उग्रवादी के विभाजन से राष्ट्रीय आंदोलन की राजनीतिक प्रक्रिया अवरुद्ध हो रही थी। एनी बेसेंट तथा तिलक, इन दोनों दलों में एकता के अथक प्रयास किए गए। एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक, इन लोगों ने अगर आप लोगों को याद हो, पता हो, तो होम रूल लीग की स्थापना की है दोनों ने ही, और इन दोनों का ही बहुत प्रयास देखने को मिलता है कि नहीं सारी चीज जो मॉडरेट एक्सट्रीमिस्ट है वो एक साथ आ जाएं और एक साथ आके इन लोग क्या करना शुरू कर दें, कार्य करना शुरू कर दें। तो ये मेन तीन पॉइंट देखने को मिलते हैं। क्या कि अगर आप लोग को लिखा गया क्वेश्चन, क्या पूछा गया कि भैया उग्रवादी दल का कांग्रेस में पुनः प्रवेश किस कारणों से देखने को मिल रहा है, सिंपल सी चीज बताओ कब हुआ, 1916 लखनऊ अधिवेशन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन, दोनों मिले, किस लिए मिले हैं, जो पुराने विवाद थे जिस कारण से अलग हुए थे वो विवाद हो गए खत्म। दूसरा पॉइंट वहीं पे क्या देखने को मिल रहा है, इन लोगों के अलग होने से भारतीय जो राजनीति चल रही थी, भारतीय राजनीतिक प्रक्रिया अवरुद्ध हो रही थी, बहुत ज्यादा रुकावटें आ रही थी। और तीसरा, एनी बेसेंट और बाल गंगाधर तिलक का भ्रतक प्रयास इनके एकता में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देखने को मिलता है। यह तीन कारण हो गए। दो नंबर का प्रश्न यहीं पर समाप्त। दो नंबर के प्रश्न में हमें ज्यादा तीन तेरह वाला कुछ भी पॉइंट नहीं लिखनी है, कोई परिभाषा कोई चीज ऐसी नहीं बतानी है।
जिससे वो आंसर अननेसेसरी लंबा हो और हमारे पॉइंट्स कम हो। एकदम point to point, cut to cut answer लिखने हैं जिससे हमें सारी चीजें पता चल जाए। क्या यहां तक की चीजें क्लियर हैं? ठीक है, चलो इसी के आगे देखो एक और प्रश्न दो अंक के लिए। अब ये हमने थोड़ा सा अलग प्रश्न लाया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की वास्तविकता की व्याख्या करें, वास्तविकता की व्याख्या करें। अब ये आपको समझना है, यहां पे आप लोगों को यह नहीं लिखना है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कब बनी, क्या बनी, किसने बनाया, ये सब नहीं लिखना है। आप लोग से कुछ भी नहीं पूछ रहा, आप बोल रहे हैं कि वास्तविकता क्या थी राष्ट्रीय कांग्रेस के बनाने की, क्या वो रियल रीजंस थे, क्या वो रियल फैक्ट्स थे जिनके कारण आईएनसी इंडियन नेशनल कांग्रेस का अठारह सौ पचासी में एओ ह्यूम द्वारा गठन किया गया। तो वो रियल फैक्ट्स पूछ रहा है, बस आप लोगों को डायरेक्ट चीजें बतानी है। देखो आंसर, इतिहासकार के अनुसार कांग्रेस की स्थापना भारतीय, भारतीयों में आई राजनीतिक चेतना का ही परिणाम थी। भारतीयों में आई राजनीतिक चेतना का परिणाम मतलब, अब कारण में आप लोग वो सब नहीं लिखोगे कि इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी हुई या फिर प्रेस एक्ट या वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये सारी चीजें यहां पर मेंशन नहीं करना है। आपको बस बताना है कि इन कारणों से भारत के लोगों में ही जागरूकता आ रही थी। ऐसी संस्था की स्थापना करना चाहते थे जिसके द्वारा भारतीयों की राजनीतिक एवं आर्थिक मांगों को सरकार के सम्मुख रखा जा सके। ठीक है, एओ ह्यूम ने कांग्रेस की सुरक्षा वाल्व की तरह इस्तेमाल किया। इन्होंने बताया कि यदि अगर एओ ह्यूम कांग्रेस की कांग्रेस को सुरक्षा वाल्व की तरह इस्तेमाल करती है, समझना ध्यान से, इस्तेमाल किया, तो प्रारंभिक कांग्रेस के नेता इसे तड़ित चालक के रूप में इस्तेमाल करना चाहते थे। दोनों तरीके से कि वास्तविकता क्या है कांग्रेस के बनने की, कांग्रेस के बनने की वास्तविकता डफरिन के हिसाब से अलग थी, समझ में आ रहा है। डफरिन कुछ और सोच रहा के कांग्रेस को बनाया था, लेकिन कांग्रेसी नेता का विचार कुछ और था कि अगर डफरिन के अनुसार इन्होंने हमें सेफ्टी वॉल्व की तरह इस्तेमाल किया भी तो हम किस हिसाब से काम करेंगे, तड़ित चालक के रूप में इस्तेमाल करके हमारे भारत और भारतीय समाज के हित की बात करेंगे। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन और उसका आंसर देख लो, इस तरीके से आंसर लिखोगे तब बेहतरीन देखने को मिलेगा कि हाँ तो मैं दो मार्क्स आप लोगों को फुल मिलेंगे। लेकिन फिर बता रहा हूं ये दो में दो, दो मार्क्स और चार मार्क्स की वैल्यू उतनी ज्यादा नहीं रह पाती, ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके आठ मार्क्स और पंद्रह मार्क्स वाले, इनमें कुछ आंसर राइटिंग नहीं है, बस आप लोगों को क्वेश्चंस को समझना है और क्वेश्चंस को समझ के आपको अपने आंसर्स करने हैं। ठीक है, तो ये होगा दो मार्क्स के क्वेश्चन। अब थोड़े से बात कर लेते हैं हम चार मार्क्स के क्वेश्चन की। शब्द सीमा साठ, इन पे ध्यान रखोगे, और चार अंक का क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है, प्रश्न क्या है, भारतीय इतिहास में सामाजिक तथा धार्मिक सुधार आंदोलनों में पुनर्जागरण की अवधारणा और कारणों पर चर्चा कीजिए। बहुत ध्यान रखना, पुनर्जागरण की अवधारणा और कारण। प्रश्न कितने अंक का है? चार अंक का है। यही सेम प्रश्न आपको आठ नंबर में भी पूछा जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दो चीज देखने को मिल रही है, पुनर्जागरण की अवधारणा और कारण। अब इस प्रश्न को समझ लो बहुत अच्छे से कि ये जो रेनाइसेंस हो रहा था, इंडियन रेनाइसेंस हो रहा था, धार्मिक सुधार आंदोलन का जो रेनाइसेंस था, उसमें अवधारणा क्या है, किस विचारों से ये चीज हो रही थी और उनके कारण क्या है, क्या कारण थे, किन कारणों से ये चीज हो रही थी। देखने में सुनने में थोड़ा सा सिमिलर लगता है, लेकिन एकदम सिमिलर है नहीं, थोड़ा सा डिफरेंस देखने को आप लोगों को मिलेगा।
देखते हैं, थोड़ा सा हमने पृष्ठभूमि बता दी। 18वीं शताब्दी में यूरोपीय समाज की बौद्धिक बौद्धिक प्रगति, तर्कवाद एवं अन्वेषण की भावना का प्रभाव भारत के शिक्षित वर्ग पर पड़ा। समझ में आ रहा है ना? चलो, भारत के शिक्षित वर्ग पर पड़ा। इन्होंने हमें क्या दे दी? इन्होंने हमें दे दी एजुकेशन। जैसे ही हमारे पास एजुकेशन आई, जो थोड़े बहुत लोग जो पढ़ रहे थे उन लोगों ने बाहर की किताबें पढ़ना शुरू करी, उन्हें पता चला लिबर्टी क्या होती है, स्वतंत्रता क्या होती है, ठीक है, उन्हें पता चला कि भाई आजादी क्या है, इन्होंने तो हमें जबरदस्ती गुलाम बना के रखा है, उन्हें सारी चीजों के बारे में ज्ञान हुआ। तब इन्होंने बोला कि नहीं, शिक्षा तो बहुत जरूरी है। इन पाश्चात्य शिक्षित भारतीयों ने नव ज्ञान, तर्कवाद, विज्ञानवाद तथा मानववाद से प्रेरित होकर सामाजिक एवं धार्मिक सुधार का कार्य प्रारंभ किए, जिससे पुनर्जागरण की संज्ञा प्रदान की गई। यह क्वेश्चन हो गया आप लोगों के अवधारणा। ये क्वेश्चन कौन सा हो गया? अवधारणा। क्या वो ऐसे फैक्ट्स देखने को मिल रहे थे, किस कारण से ये सारी चीजों की शुरुआत हुई, इसमें बता दिया गया, ये अवधारणा थी। अब कारण देखो, कारण अलग से देखने को मिलेंगे पुनर्जागरण के कारण। ये आप लोग आंसर में हो सकता है इस तरीके से ना लिखो, बस छोटा छोटा दो दो तीन तीन लाइन का पैराग्राफ बना के पांच से छह लाइन में इस आंसर्स को खत्म कर सकते हैं। अब कारण, पुनर्जागरण के किसी भी कारण पूछा, अगर आर्य समाज के बारे में पूछ ले, ब्रह्म समाज के बारे में पूछ ले, किसी भी चीज के बारे में पूछे, तो कुछ कारण तो एकदम कॉमन से देखने को मिलते हैं। वह कौन से देखने को मिल रहा है समझो जरा। भारतीय समाज की सामाजिक तथा धार्मिक कुरीतियां, जितनी भी सामाजिक भी कुरीतियां तथा धार्मिक कुरीतियां, जैसे सांप्रदायिकता, ईर्ष्या, बल, बाल हत्या, ठीक है, मानसिक जड़ता तथा मूर्ति पूजा, अंधविश्वास के कारण भारतीय समाज पतन की ओर अग्रसर हो रहा था, पतन के आगे अग्रसर हो रहा था। इन सब के विरुद्ध भारतीय समाज के तथाकथित समाज सुधारकों ने धर्म सुधार के लिए आंदोलन चलाए। खत्म। किसी का नाम देने की जरूरत नहीं है, किसी के बारे में बताना नहीं है, कोई आर्य समाज, ब्रह्म समाज, कुछ भी आप लोगों को बताने की जरूरत नहीं है। राजा राम मोहन रॉय, दयानंद सरस्वती, सिंपल सी चीज पूछी गई है क्या? अवधारणा और कारण। ये हमने बताया अवधारणा क्या थी, क्या मन के थॉट्स क्या थे, किस हिसाब से ये सारी चीजों की शुरू हुई, और फिर उसके बाद वह कारण क्या थे जिस कारणों से ये सारी चीजें लाई गई। तो बड़े आसानी से ये सारी चीजें हम समझ लेते हैं और इसी के साथ हमारा आंसर खत्म। इसके अलावा और कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। क्या समझ में आ रहा है, क्या क्लियर हो रहा है? इसी के साथ एक और चार नंबर का प्रश्न देखो। चार नंबर के अंक प्रश्न लिखने के लिए आप लोग कला सीख जाओगे। देखो, भारतीय रियासत, प्रश्न बड़ा है, समझना ध्यान से। भारतीय रियासतों को ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन करने की लॉर्ड डलहौजी के शांतिपूर्ण विलय की नीति के बारे में विवेचना करें। अब यहां पे क्या बोला है, शांतिपूर्ण विलय की नीति के बारे में विवेचना करें। बताना है आप लोगों को कि रियासतों को ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन करने की लॉर्ड डलहौजी की कौन सी नीति, शांतिपूर्ण विलय की नीति को विवेचना करें। अब बहुत ध्यान से समझना, नीति की विवेचना करें की बात बोल रहा है कि किस तरीके की नीति बनाई, क्या देखने को मिला, क्या देखने को नहीं मिला, ये सारी चीजें देखने को पूछ रहा है। ठीक है, भारतीय रियासतों को ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन करने के लिए लॉर्ड डलहौजी के द्वारा 1848, 1848 में व्यापगत का सिद्धांत या शांतिपूर्ण विलय की नीति या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स वगैरह की नीति लाई गई का अनुपालन किया था। डलहौजी के अनुसार भारत में तीन प्रकार की रियासतें हुआ करती थी। देखो क्या पूछ रहा है और हम क्या बता रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंस रहता है। सिंपल सी तीन नीतियां पूछ रहा है, तो क्या पूछ रहा है यहाँ पे? वे रियासतें जो कभी सर्वोच्च सत्ता के अधीन नहीं थी, मतलब इंडिपेंडेंट थी, कभी किसी के अधीन देखने को नहीं मिलती थी, इंडिपेंडेंट थी। ऐसे प्रोविंसेस, ऐसी रियासतें जो कभी मुगलों या मराठाओं के अधीन थी और अब किसके अधीन हो गई थी? अंग्रेजों के अधीन हो गई थी। मतलब जो अब डिपेंड हो चुकी थी किसके, कहीं ना कहीं अंडर में आ चुकी थी किसके, ब्रिटिशर्स के। और तीसरी वे रियासतें जो अंग्रेजों द्वारा जीवित या पुनर्स्थापित की गई थी, मतलब जो ब्रिटिशर्स पर निर्भर कर रही थी, मतलब ब्रिटिशर्स के पेंशन पर निर्भर कर रही हैं, या कुछ इस तरीके की रियासतें जो ब्रिटिशर्स के ऊपर डायरेक्ट और इनडायरेक्ट तरीके से डिपेंड कर रही हैं। ठीक है, ये हमने बताया उनका सिद्धांत। इस प्रकार डलहौजी ने ऐसी सभी रियासतों को अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाने का प्रयास किया, जिसके तहत सर्वप्रथम 1848 में सतारा ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन किया। इस प्रकार संबलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर आदि का विलय अपनी नीति ने, अपनी नीति के तहत लॉर्ड डलहौजी ने किया था। सिंपल आंसर खत्म। चार मार्क्स का क्वेश्चन है। जो चीज पूछा गया हमने बताया कि भाई व्यापगत का सिद्धांत पूछ लिया या शांतिपूर्ण विलय की नीति क्या थी। सिंपल सी चीजें हमने बता दी है कि शांतिपूर्ण नीति क्या देखने को मिलती है, तीन तरीके के राष्ट्र के बारे में बताया और उसके बाद हमने बता दिया कि क्या थे, किसको पहले जोड़ा गया और क्या नहीं था। इसमें आप थोड़ा सा पॉइंट और चाहो, वैसे तो चार नंबर का क्वेश्चन है, इतने ही थोड़े से आप लोगों के वर्ड्स एक्सीड कर जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर इसमें थोड़ी बहुत चीजें अगर और ऐड करना भी चाहो तो आप ऐड कर सकते हो कि हाँ एक लाइन की डेफिनेशन इन सारी चीजों की जगह सतारा, संबलपुर, इनको अगर ना लिख के ये लिखना चाहो, है ना, क्या कि भाई जिसकी कुछ जिसकी किसी की भी प्राकृतिक संतान नहीं हुआ करती थी तो ऐसे क्षेत्रों को ये क्या कर लेंगे, अपने अधीन कर लेंगे। ठीक है, व्यापगत का सिद्धांत में ये वाली चीज भी थोड़ा सा बता सकते हो। क्या यहां तक क्लियर हुआ, समझ में आ गया? चलो अब इसी के साथ एक चीज महत्वपूर्ण देखने को मिलेगी आप लोगों को, आठ अंक। सारा खेल यहाँ पर आठ अंक के प्रश्नों में ही देखने को मिलेगा। आठ और सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा पंद्रह अंक के प्रश्न। तो आठ अंक के प्रश्न और पंद्रह अंक के प्रश्नों के बारे में थोड़ा थोड़ा जानेंगे, थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले एक आठ अंक का प्रश्न देखो, समझना थोड़ा ध्यान से। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के प्रति तिलक और महात्मा गांधी के दृष्टिकोण में समानताएं और भिन्नताओं पर चर्चा कीजिए। एक तो विचार बताना है, उनके कार्य, हम क्या गलती करते हैं, हम उनके कार्य बताने लग जाते हैं। सबसे पहले क्या बताना है, इनके विचार क्या हुआ करते थे, और दोनों चीज बतानी है, समानताएं भी भिन्नताएं भी। प्रश्न है केवल कितने अंक का, आठ अंक का, शब्द सीमा है हमारे पास सौ। क्वेश्चन बहुत ही क्लियर है, बहुत ही इजी है भैया। तिलक और गांधी जी, इनके बाल गंगाधर तिलक और महात्मा गांधी, इन दोनों के सम विचारों में समानताएं, कार्य वगैरह नहीं पूछा है, इन दोनों के विचार विचारों में आ, समानताएं क्या थी और भिन्नताएं क्या थी। बहुत आसानी से इस क्वेश्चन को हमने समझ लिया। अब देखो हल करने का दृष्टिकोण क्या होना चाहिए।
सबसे इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। अब ये समझ लो, मैंने बोला आठ और पंद्रह को हम बहुत अच्छे से और बहुत डिटेल में समझेंगे कि आठ अंक के प्रश्न और पंद्रह अंक के प्रश्नों को किस तरीके से हल किया जाए, बहुत आसानी से समझेंगे। देखना, तिलक और गांधी के दृष्टिकोणों को संक्षेप में समझाइए। सिंपल, जब पहले इंट्रोडक्शन वाली चीज कर रहे हैं हम, तो इंट्रोडक्शन में आपको क्या बता देना, परिचय में तिलक और गांधी के दृष्टिकोण क्या हुआ करते थे, बहुत शॉर्ट में, एक लाइन में तिलक का, एक लाइन में महात्मा गांधी का आप बता सकते हो, बिल्कुल बताया जा सकता है, अभी देखेंगे। दोनों नेताओं के दृष्टिकोण में समानताएं और भिन्नताएं, ये हो गई आपकी मेन बॉडी। ये क्या कहला गई आप लोगों की, मेन बॉडी कहला गई। ठीक है, मेन बॉडी में आपको क्या बताना है कि भैया इनके में समानताएं क्या हुआ करती थी, भिन्नताएं क्या हुआ करती थी, वो बता दो। और उचित निष्कर्ष अगर लिख सकें तो अपन उचित निष्कर्ष लिख सकते हैं। ये होना चाहिए आप लोगों का कि किस तरीके से आप लोगों की आंसर राइटिंग में एक इजाफा देखने को मिलेगा, अपने मार्क्स में थोड़ी सी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। यहां तक थोड़ा समझ रहे हैं कि क्या चीज देखने को मिलेगी। देखो, तिलक और गांधी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दो महत्वपूर्ण नेता थे जिन्होंने ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन से भारत को स्वतंत्रता दिलाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। बेहतरीन तरीके का इंट्रोडक्शन देखने को मिल गया। इनके दृष्टिकोण से समानताएं होने के साथ साथ इनके तरीकों में और विचारधाराओं में भिन्नताएं भी थी, जिनको अब हम आगे चर्चा कर रहे हैं या करेंगे। क्या यहां तक समझ में आ रहा है, क्लियर हो रहा है? चलो, इसी तरीके से हमें इन सारे क्वेश्चंस को करते हुए चलना है, इसी तरीके से इन क्वेश्चंस को समझते हुए चलना है, ठीक है। चलो इसके आगे बात कर लेते हैं। ये हमने एक परिचय की बात कर ली कि परिचय किस तरीके का देखने को मिलेगा। अब देखो, हमने बस सिंपल सी एक हेडिंग डाल दी, समानताएं, ठीक है। अब समानताएं में तिलक और गांधी दोनों ही स्वशासन के महत्व को समझते थे। स्वशासन मतलब सेल्फ रूल की बात करते थे। अब वो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा होम रूल लीग शुरुआत की गई हो या गांधी जी बार बार हमेशा से प्रेरित करते रहेंगे स्वशासन स्वशासन, भारत में भारत के शासन, तो एक समानता देखने को मिली स्वशासन। आप लोगों के पास माइंड मैप हो जाना चाहिए माइंड में कि हाँ भाई समानताएं क्या थी, तो एक पॉइंट याद आ जाएगा क्या, स्वशासन के महत्व को समझते थे, साथ भारत के ब्रिटिश उपनिवेशवाद से मुक्त कराने में विश्वास करते थे, सिंपल सी चीज। दूसरा, दोनों नेता स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए जन आंदोलन की शक्ति में विश्वास करते थे। उन्होंने स्वतंत्रता संघर्ष में लोगों की भागीदारी को प्रोत्साहित किया था। ऐसा नहीं है गांधी जी ने ही भागीदारी को प्रोत्साहित किया। 1905 में बंगाल विभाजन के बाद जो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा जो योगदान देखने को मिलता है, उन्होंने मास को ही इकट्ठा किया। एक्सट्रीमिस्ट जो लीडर हुआ करते थे उनको पता था कि मास की शक्ति क्या है, जनता की शक्ति क्या है, जन आंदोलन की शक्ति क्या है, तो उन्होंने शुरुआत से ही जन आंदोलन को बहुत ही ज्यादा प्रेरित किया था। तो ये दोनों ही, गांधी जी ने भी जन आंदोलन, जनता के लिए आंदोलन के लिए प्रेरित किया था। इसके बाद तिलक और गांधी दोनों ही ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार के विरोध के साधन के साथ इसे संरक्षित करने में एवं बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देते थे, ठीक है। और एक और पॉइंट देख लो, वे दोनों भारतीय संस्कृति और विरासत के महत्व में विश्वास करने के साथ साथ संरक्षित करने एवं बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देते थे।
ऐसे पॉइंट हैं कि इन दो पॉइंट्स को अगर आप लोग इस पॉइंट्स को तो लिख लो, इस पॉइंट को लिखो भी तो भी ठीक चल जाएगा काम, और नहीं लिखोगे भी तो भी ठीक चल जाएगा काम। मैंने यहाँ पर बस ये पॉइंट डाल दिया है कि अगर मान लो एक आध पॉइंट आप मेन वाला भूल गए तो इस तरीके की चीज कि भारतीय संस्कृति एवं विरासत को महत्व देते थे, भारत की जनता को महत्व देते थे, भारत की कला एवं संस्कृति को महत्व देते थे, ठीक है, बस भारतीय भाषाओं को महत्व देते थे, लोगों को महत्व देते थे, सिंपल। इस तरीके से आप लोग अपने एक आध पॉइंट बढ़ा सकते हो, डिपेंड करता है कितने मार्क्स के क्वेश्चंस हैं। अब भिन्नताएं, हमें भिन्नताओं में बहुत आसानी से सारी चीजें याद हैं, पता है, दो तीन पॉइंट हमें माइंड में रहना चाहिए। बाल गंगाधर तिलक उग्रवादी नेता देखने को मिलते हैं, ठीक है, और महात्मा गांधी अहिंसा के प्रवर्तक देखने को मिलते हैं कि हिंसा नहीं होनी चाहिए किसी भी आंदोलन में। यही सबसे बड़ा इन दोनों के बीच भिन्नताएं हैं। स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए यदि आवश्यक हो तो हिंसक साधनों में तिलक का विश्वास हुआ करता था, ठीक है, अगर जरूरी है, सीधी उंगली से घी नहीं निकलता तो उंगली को टेढ़ा करना जरूर पड़ेगा, ऐसा विश्वास हुआ करता था किसका, तिलक का। उनका मानना था कि स्वतंत्रता के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अगर बल का उपयोग उचित है, मतलब करना पड़े तो बिल्कुल उचित है। और दूसरी ओर गांधी जी किस पे मानते थे, अहिंसा में अधिक विश्वास रखते थे और विरोध तथा प्रतिरोध हेतु अहिंसक साधनों की वकालत करते थे। मतलब वो यही जानते थे कि नहीं, हमें क्या करना है, अहिंसा का ही पालन करना है। बाल गंगाधर तिलक का क्या देखने को मिलता कि वो हिंसा पे वो बिलीव कर, मतलब अगर नहीं हो रहा है काम सीधी उंगली से तो उंगली टेढ़ी करो, मतलब अहिंसा का इस्तेमाल करना गलत नहीं है। वहीं गांधी जी क्या थे, कुछ भी हो ना हो हमें हिंसा का प्रयोग नहीं करना है। पहली भिन्नता देखने को मिल गई। तिलक कट्टर राष्ट्रवादी हुआ करते थे जो हिंदू और संस्कृति की प्रधानता में विश्वास करते थे, जिससे भारत के सभी समुदाय शामिल हो जाते थे, जिसमें भारत के सभी समुदाय शामिल थे, है ना। इसी के साथ स्वतंत्रता संग्राम के संदर्भ में तिलक का दृष्टिकोण राजनीतिक सुधार पर केंद्रित हुआ करता था, जबकि गांधी का दृष्टिकोण अधिक समग्र था, मतलब जिसमें सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक वहां के सुधार शामिल हुआ करते थे। इसका मतलब क्या देखने को मिल रहा है कि तिलक किस तरीके से केवल और केवल राजनीतिक सुधार की बात करते थे, मतलब राजनीतिक ज्यादा ज्यादा, हालांकि इन्होंने एजुकेशन वगैरह की भी बात कही, लेकिन फिर भी समझने के लिए कि राजनीतिक सुधार। वहीं गांधी जी किस चीज की बात कर रहे थे, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक सभी सुधारों की बात कर रहे थे, सभी तरीकों की बात कर रहे थे। तिलक शिक्षा के महत्व में विश्वास करते थे, हमने पहले भी पढ़ा है, तिलक शिक्षा के महत्व में बहुत ही बिलीव करते थे। वर्नाकुलर मातृभाषा की शिक्षा, मातृभाषा पर बहुत ही जोर दिया करते थे कि भैया मातृभाषा में ही सारी चीजें सिखाओ, जिसके कारण तिलक को शो कॉज नोटिस भी मिला था, कारण बताओ नोटिस भी मिला था। शिक्षा के प्रसार की वकालत करते थे। दूसरी ओर गांधी सभी के लिए साक्षरता और बुनियादी शिक्षा के महत्व में विश्वास करने के साथ कत-, कताई और बुनाई जैसे व्यवहारिक कौशल की आवश्यकता पर भी बल देते थे। गांव को ही स्वशासित बनाना चाहते थे, है ना, इसीलिए लघु उद्योग, कुटीर उद्योग जैसी चीजें भी लेके आए थे। बाल गंगाधर तिलक की इसमें रुचि नहीं थी, ज्यादातर राजनीतिक प्रशासनिक कार्यों में बाल गंगाधर तिलक की रुचि देखने को मिलती है। और बस इसी के साथ हमारा आठ नंबर का प्रश्न खत्म हो जाएगा, मेन बॉडी खत्म हो जाएगी और इसके बाद हम निष्कर्ष लिख सकते हैं।
निष्कर्ष में क्या बताना है, किसी को सही किसी को गलत नहीं बताना है। जैसा इंट्रोडक्शन था वैसा ही कुछ निष्कर्ष रहता है। लिखने का तरीका समझ लो, जैसा इंट्रोडक्शन था वैसा ही कुछ क्या देखने को मिलता है, निष्कर्ष देखने को मिलता है। अंतर बस यही है कि इंट्रोडक्शन में आप क्या कर रहे थे, इंट्रोडक्शन में आपको अलग भाषा थी, आप शुरुआत कर रहे थे, निष्कर्ष में आप उसी चीज को बताते हुए अंत में अंत कर रहे हो। निष्कर्षता यह देखने को मिलता है कि बाल गंगाधर तिलक एवं महात्मा गांधी दोनों के ही लक्ष्य एक थे, परंतु तरीके कुछ अलग थे, कुछ तरीके अलग थे और कुछ तरीके दोनों के समान भी हुआ करते थे। बस इस तरीके से बता सकते हैं। बाल गंगाधर तिलक और महात्मा गांधी का ब्रिटिश शासन के भारत को स्वतंत्रता दिलाने का साझा लक्ष्य था। देखो लक्ष्य एक ही था, सेम लक्ष्य था, लेकिन उनके दृष्टिकोण अलग-अलग थे, व्यू पॉइंट्स अलग-अलग थे। तिलक उग्रवादी राष्ट्रवाद के पक्षधर थे, लेकिन गांधी ने अहिंसक प्रतिरोध को प्राथमिकता देते हुए स्वतंत्रता की अधिक व्यापक धारणा पर बल दिया। दोनों ही नेताओं ने भारतीय लोगों को संगठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के साथ अंततः भारत को आजादी दिलाने में काफी योगदान दिया। खत्म। आठ मार्क्स का क्वेश्चन था, बहुत सिंपल तरीके से हमने यहाँ पर आठ मार्क्स के क्वेश्चंस को क्या कर लिया है, खत्म कर लिया है। ठीक है, चलो तो यही सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। आपको क्वेश्चंस को लिखने के तरीके पता होना चाहिए, किस तरीके से क्वेश्चंस लिखोगे, किस तरीके से क्वेश्चंस करोगे, ये सारी चीजें आप लोगों को पता होनी चाहिए। और इसी आधार पर अगर हम करते चले जाएंगे तो हमारे सारी चीजें क्या होती चली जाएंगी, कंप्लीट होती चली जाएंगी। एक क्वेश्चन है, मैं उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आप लोग लिख के रखोगे। क्वेश्चन समझा रहा हूं मैं आप लोगों को। आठ अंक का क्वेश्चन है, शब्द सीमा सौ। क्वेश्चन मैं समझा दे रहा हूं आप लोगों को, समझने की जरूरत नहीं, मैं समझा दे रहा हूं। भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, के महत्व पर चर्चा कीजिए। याद रखना, सविनय अवज्ञा आंदोलन क्या था क्या नहीं था, उसके अंदर क्या क्या हुआ, ये सब नहीं पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है, उसके महत्व, क्या इंपॉर्टेंस थी उसकी, मतलब उससे क्या क्या फायदे हुए, अगर नुकसान है तो नुकसान भी बता दो। चर्चा करने को बोला, डिस्कस करने को बोला। ये देखो यहाँ पर क्या बोला है, डिस्कस करें, चर्चा करने को बोला है। तो चर्चा में आप सारी चीजें बता सकते हो, अगर फायदे हैं तो फायदे, नुकसान है तो नुकसान, वह सारी चीजें आप लोग इसमें एक्सप्लेन कर सकते हो। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग लिखोगे और इस क्वेश्चन को लिखने के बाद नेक्स्ट क्लास में हम ये चर्चा करेंगे, एक और क्लास आएगी, इस क्लास में चर्चा करेंगे कि इस आठ अंक के प्रश्न को किस तरीके से लिखा जाए। कमेंट करके जरूर बताओगे कि आप लोग के कितने पॉइंट सही होंगे और कितने पॉइंट सही नहीं होंगे। बाकी कुछ प्रश्नों को तैयार करो, कुछ प्रश्नों को लिखने की कोशिश करो और उसके बाद अगर कुछ डाउट हो या आप लोग को कुछ भी चीज पूछना हो या कोई ऐसे प्रश्न जिसके आप लोग चाहते हो कि आंसर लेके आए तो कमेंट करके जरूर बताओगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जिसमें हम आठ अंक का इसका उत्तर और पंद्रह अंक की बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी के बारे में चर्चा करेंगे। पंद्रह अंक के क्वेश्चन को, पंद्रह अंक के आंसर को किस तरीके से लिखना है और कैसे समझना है, इस बारे में चर्चा करेंगे। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye, take care, keep learning.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।